नमस्कार, स्वागत है आपका Capital TV Bihar के स्पेशल शो बिहार के चौसर में और मैं हूं आपके साथ आत्मजा। चुनाव आयोग ने देश भर में राज्यसभा की खाली हुई 12 सीटों पर उपचुनाव का ऐलान कर दिया है। इनमें दो सीटें बिहार की भी है और बिहार को लेकर लगभग तय माना जा रहा है कि इन दोनों सीटों पर एनडीए का कब्जा होना है। लेकिन कई सारे नाम निकलकर सामने आ रहे हैं जिनको राज्यसभा भेजने की तैयारी एनडीए कर रही है। सबसे पहले तो आपको बता दें कि बिहार से राज्यसभा सांसद vivek thakur और misa bharti के लोकसभा चुनाव में जीत के बाद दोनों ने राज्यसभा से इस्तीफा दिया था। इन्हीं दोनों सीट पर उपचुनाव होना है। चुनाव आयोग की ओर से दी गई जानकारी के मुताबिक misa bharti का कार्यकाल 7 जुलाई 2028 तक था, वहीं vivek thakur का कार्यकाल जो है वह 9 अप्रैल 2026 तक था। अब उपचुनाव में जीत हासिल करने वाले उम्मीदवार का कार्यकाल उतना ही रहेगा। बता दें कि दोनों सीटों पर अलग-अलग वोटिंग होगी, लिहाजा संख्या बल के आधार पर एनडीए दोनों सीट पर कब्जा कर लेगा। वैसे भी बिहार में राज्यसभा चुनाव में वोटिंग की नौबत शायद ही कभी आती है। राज्यसभा उपचुनाव में राष्ट्रीय लोक मोर्चा के अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा का सांसद बनना तय है। बीजेपी ने पहले ही घोषित कर दिया है कि वह उपेंद्र कुशवाहा को राज्यसभा भेजेगी। दूसरी सीट जदयू के कोटे में जाएगी या बीजेपी उसे अपने पास रखेगी या फिलहाल तय नहीं है, लेकिन जिन नामों की चर्चा हो रही है उसमें सबसे पहला नाम तो उपेंद्र कुशवाहा का है, जिसकी चर्चा हम पहले कर चुके हैं। वहीं दूसरे नंबर पर शहनवाज हुसैन के नाम की भी चर्चा चल रही है, जो कि भाजपा के राष्ट्रीय प्रवक्ता है, साथ ही पार्टी के सीनियर लीडर भी हैं। बीते दिनों लोकसभा चुनाव में उन्हें टिकट भी नहीं मिला, तो ऐसे में पार्टी अब उन्हें राज्यसभा भेजकर सेटल करना चाहेगी। इसके साथ ही राजकुमार सिंह यानी कि आर के सिंह के नाम की भी चर्चा तेज है। इन्होंने 2024 के लोकसभा चुनाव में आरा से चुनाव लड़ा था, जहां इन्हें हार का सामना करना पड़ा। ऐसे में भाजपा भी इन्हें राज्यसभा भेज सकती है। वहीं एक और संभावना यह भी बन रही है कि नीतीश कुमार यह सीट शायद राजद को दे दे, क्योंकि नीतीश कुमार को लेकर इस बात को जाना जाता है, सारे लोग इस बात से वाकिफ है कि वह राज्यसभा में चुनाव कराने से बचते हैं। चूंकि यह सीट misa bharti की थी, तो ऐसे में नीतीश कुमार चाहेंगे कि यह सीट राजद के खाते में चली जाए और अगर ऐसा होता है तो राजद में रोहिणी आचार्य का नाम सबसे आगे चल रहा है, जो कि लालू यादव की बेटी हैं और 2024 के लोकसभा चुनाव में सारण से चुनाव भी लड़ चुकी हैं। हालांकि उन्हें यहां हार का सामना करना पड़ा। अब ऐसा होने के चांसेस बहुत कम है, लेकिन यह संभावना जरूर बन रही है। साथ ही आपको बता दें कि चुनाव आयोग ने दोनों सीट पर उपचुनाव की अधिसूचना जारी कर दी है। इसके मुताबिक 14 अगस्त से नामांकन की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। 21 अगस्त तक उम्मीदवार अपना नामांकन कर सकेंगे। 27 अगस्त को नामांकन वापसी की आखिरी तिथि है। वहीं अगर मतदान की नौबत आती है तो 3 सितंबर को वोटिंग होगी और उसी दिन रिजल्ट भी घोषित होगा। बिहार में होने वाले दोनों सीट के उपचुनाव में वोटिंग की संभावना लगभग ना के बराबर है। लेकिन इन जिन चार नामों के बारे में हमने चर्चा की है, आपको क्या लगता है कौन राज्यसभा जाने के लायक है या पार्टी किस पे भरोसा जताएगी? आप कमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर करें और आगे की तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहे Capital TV Bihar. धन्यवाद।